हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Kaynes टेक्नोलॉजी के स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों आज आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिला, एक दमदार लिस्टिंग हमने आज देखी है, बढ़िया लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली। मोर देन थर्टी परसेंट के आसपास का रिटर्न इन्वेस्टर्स ने कमाया जो भी आईपीओ होल्डर्स थे। सो अनडाउटेडली यहाँ पर बढ़िया लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली, बट उसके बाद का एक्शन डेफिनेटली थोड़ा सा खास नहीं था। स्टॉक में गिरावट आती हुई देखने को मिली, प्रॉफिट टेकिंग आती हुई देखने को मिली। तो इस वीडियो में यही समझेंगे कि आगे की क्या देखिए रणनीति बन सकती है, क्या ऐसे और गिरावट होगी या फिर कुछ तेज़ी बनने की संभावना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, पूरा ज़रूर देखिएगा। पहली बार अगर आप दोस्तों चैनल को से जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों Kaynes टेक्नोलॉजी आज लिस्ट होता हुआ देखने को मिला और अपने आप में एक बढ़िया जो लिस्टिंग हम कह सकते हैं, लिस्ट हुआ एक स्ट्रॉन्ग प्रीमियम पर। अनडाउटेडली एक अच्छी लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली। जहाँ पे आज लिस्टिंग हुई वो कह सकते हैं कि देखिए काफ़ी बढ़िया थी, बिकॉज मार्केट में जिस प्रकार से दोस्तों कल लिस्टिंग हुई थी एक बायसनेस थोड़ा सा ख़राब बन रहा था कि क्या यहाँ पर भी कोई ख़राब आपको लिस्टिंग होती हुई देखने को मिल सकती है। ख़राब से मतलब क्या है कि जितनी एक्सपेक्टेशंस है उससे कम, लेकिन यहाँ पर जितनी एक्सपेक्टेशंस थी उसके अबाव भी हम कह सकते हैं कि देखिए लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली, तो वो तो बढ़िया ही था। सो एक स्ट्रॉन्ग डेब्यूट होता हुआ देखने को मिला एट सेवन सेवेंटी एट रुपीज़, करीबन थर्टी टू परसेंट आपको देखने को मिलेगा आज प्रीमियम पर ये लिस्ट हुआ है। और उसके बाद स्टॉक बढ़िया ट्रेड भी कर रहा था। बीएसई पे करीबन 775 पे दोस्तों जो ट्रेडिंग थी वो स्टार्ट हुई थी। अब कंपनी के बारे में आपको कुछ समझना पड़ेगा, बिकॉज क्या यहाँ पर पर्सपेक्टिव बनता है ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कंपनी का एक स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल ग्रोथ है, पिछले कुछ सालों के अंदर तो कंपनी की जो मार्जिन है वो भी देखिए सिग्निफिकेंटली इंप्रूव हुए हैं। कंपनी का एक डाइवर्सिफाइड बिजनेस है और जिस प्रकार से दोस्तों कंपनी की कस्टमर प्रोफाइल है वो डेफिनेटली एक्सपांशन के लिए काफ़ी बड़ा दिखती है, यानी जो ऑर्डर बुक है कंपनी की वो काफ़ी बढ़िया है। तो जो एनालिस्ट भी थे उनके द्वारा भी यही था कि जो अलॉटीज़ है, अगर पब्लिक इशू के अंदर आपने यहाँ पर सिर्फ लिस्टिंग के तौर पे लगाया तो 710 का स्टॉप लॉस, कल हमने भी वही कहा था कि एक स्टॉप लॉस आपको बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो मेंटेन करके रखिएगा। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर स्टॉक में और गिरावट होती है तो बढ़िया, अगर गिरावट नहीं होती है तो ठीक है, लेकिन अगर गिरावट हो जाती है तो अगर मीडियम टू लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से छः सौ अस्सी रुपये के स्टॉप लॉस के साथ आपको बने रहना पड़ेगा। तो ये ठीक था, बट ओवरऑल देखिए जो आज लिस्टिंग हुई इसमें तो कोई डाउट नहीं कि ये बढ़िया था, बट उसके बाद का एक्शन थोड़ा सा ख़राब रहता हुआ देखने को मिला। आज स्टॉक जहाँ पर लिस्ट हुआ वहाँ पर एक अच्छा रिटर्न मिल गया, लेकिन एक एग्रेसिव सेलिंग जिसे हम कहते हैं, एग्रेसिव सेलिंग लौटती हुई देखने को मिली। और जिस प्रकार से दोस्तों सेलिंग बनती हुई नज़र भी आई, साफ साफ आपको देखने को मिलेगा वो जो लेवल्स थे वहाँ पर स्टॉक सस्टेन नहीं कर पाया।
आज दोस्तों जो केन्स की क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली वो आई है करीबन 689.95 पे। 778 पर ओपन हुआ था दोस्तों ये आईपीओ, उसके बाद 786 तक गया, लेकिन 675 का लो बनाया और क्लोजिंग दोस्तों अगर 689.95 पे आ रही है तो जो क्लोजिंग है वो डेफिनेटली अपने लोस के पास है। लोस के पास दोस्तों शेयर जो है वो बंद होता हुआ देखने को मिला है और ये अनडाउटेडली कोई खास अच्छी बात नहीं है, क्योंकि 786 रुपीज़ का जब आपको हाई देखने को मिल रहा है, 778 का जब आपको ओपन देखने को मिल रहा है, उसके बाद शेयर अगर 675 तक गिर रहा है, यानी 100 रुपये की गिरावट आपको आती हुई देखने को मिल गई स्टॉक के अंदर। तो ये अनडाउटेडली एक बहुत बड़ा शौक था। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है, एक बात ये हम कह सकते हैं कि दोस्तों वैल्यूएशंस डेफिनेटली दोस्तों जो आईपीओ पे लेके आई कंपनी वो इतना कुछ अच्छा नहीं था, मतलब थोड़ा सा नीचे भी लेके आती तो बढ़िया रहता। लेकिन आज गिरावट क्यों आई, साफ साफ यही है कि देखिए अभी जिन लोगों ने भी आईपीओ के अंदर पैसा लगाया होगा, मोस्टली पैसा लगा है just for listing gain. Delivery percentage आप चेक करेंगे तो डिलीवरी परसेंटेज 48.61% है। आप खुद ही समझ लीजिए कि मोर देन 50% लोग ने तो अपना माल बेचा है। 48.61% है वो भी 3 बजे तक, उसके बाद भी मुझे लगता है कि कम ही होगा यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज। सो ये साफ-साफ दिखता है कि हाँ लोगों को बहुत ज़्यादा देखिए यहाँ पर होल्ड करने की कोई चेष्टा नहीं थी। जो भी फ्रेश बायर्स अब लौटे हैं, ये इंपॉर्टेंट है कि आपको समझना पड़ेगा कि कंपनी के अंदर आपको लंबी अवधि के लिए बना रहना पड़ेगा अगर आपको पैसा लंबा कमाना है तो, बड़ा कमाना है तो। क्यों कह रहा हूँ मैं, बिकॉज जो कंपनी की ग्रोथ रहेगी, इसी कंपनी की ग्रोथ जो आने वाले फाइनेंशियल रिजल्ट्स कंपनी के निकल के आएंगे, जहाँ पे नंबर्स आपको समझ में आएंगे, नंबर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यानी यहाँ पे अगर कंपनी के क्यू थ्री और क्यू फोर बढ़िया निकल के आ गए तो आप मान के चलिए चीज़ें काफ़ी बढ़िया है। बट अगर यहाँ पर कोई डिक्लाइन देखने को मिल गया तो ये जो शेयर है ये यहाँ पे और भी गिरावट दिखा सकता है। बिकॉज जो भी दोस्तों आईपीओ रीसेंट लिस्ट होता है, अगर उसके नंबर्स बढ़िया आ जाते तो वो बहुत बढ़िया कर जाता है, लेकिन अगर उसके नंबर्स ख़राब आ जाते तो वो बहुत ख़राब भी कर जाता है। और ये हमने देखा भी है, काफ़ी सारे दोस्तों आईपीओ के जो काउंटर्स थे, नंबर्स बढ़िया आए तो वो बहुत बढ़िया करे, लेकिन नंबर्स ख़राब आए तो जहाँ पर लिस्टिंग हुई थी उससे भी काफ़ी नीचे लगा अगर अच्छी हेल्दी लिस्टिंग हुई। तो ये अपने आप में कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी पड़ेगी और यही है कि हाँ कंपनी कितना बढ़िया कर पाती है उसके ऊपर हमको ध्यान देना पड़ेगा। आज एक करोड़ छप्पन लाख की वॉल्यूम आई, वॉल्यूम भी काफ़ी बढ़िया आती हुई देखने को मिली, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। बट ये है कि लंबी अवधि के लिए अगर आपने पैसा लगाया है, और कल भी हमने दोस्तों लिस्टिंग पे एक ही बात कही थी कि अगर यहाँ पे आपको कोई भी फ्रेश बाइंग करनी है तो आपको कंपनी के बारे में डिटेल में एनालिसिस करना पड़ेगा। फ्रेश बाइंग के लिए डिटेल में एनालिसिस करिए, बिकॉज अगर यहाँ पे कंपनी आपको लगता है कि हाँ मेरे लिए अच्छी बन सकती है, यानी लॉन्ग टर्म के लिए मेरे को समझ में आती है ऐसी कंपनीज, तो फिर बढ़िया है। लेकिन जो लोग ने नहीं पढ़ा है लॉन्ग टर्म में, मैंने मतलब कंपनी के बारे में फंडामेंटल्स अच्छे से टेक्निकल टेक्निकलिटीज़ जो भी है कंपनी के बिजनेस आउटलुक अगर आपने नहीं पढ़ा है तो डेफिनेटली लेने से पहले एक बार कंपनी की पूरी कंप्लीट स्टडी करिए। स्टडी इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज यहाँ से आपको पता चलेगा कि हाँ कितना कंपनी के अंदर दमखम है, कितना आपको ये लंबी अवधि में पैसा कमा सकती है। और बाकी मैं तो आपको यही कहूँगा कि जो लोग भी फ्रेश बाइंग का सोच रहे हैं वो डेफिनेटली कंपनी के रिजल्ट्स का वेट करें। एक बार नतीजे निकल के आ गए उसके बाद दोस्तों चीज़ें जो है वो साफ़ हो जाएगी। तो फ्रेश बाइंग के लिए डेफिनेटली रिजल्ट्स का वेट करिए। क्यू थ्री अब जल्दी आपको नंबर्स भी आते हुए जब नज़र आएंगे तो फिर वहाँ पर समझिएगा कि किस प्रकार की कंपनी की ग्रोथ दिख रही है। बिकॉज अगर क्वार्टरली भी कंपनी ग्रोथ दिखा रही है तो, तो बहुत बढ़िया है, और अगर साल भर साल ग्रोथ होती है ऑलमोस्ट तो फिर तो वो भी बढ़िया ही है। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि ग्रोथ इंपॉर्टेंट है और वो नज़र आएगी कंपनी के नंबर्स में। मेरी कोई भी सलाह नहीं है यहाँ पर, मैं आपको यही कहूँगा ओवरऑल जिन लोगों ने आज प्रॉफिट बुक कर लिया बहुत बढ़िया, जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक नहीं करा डेफिनेटली आप होल्ड भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में तो इतना ही था, यही है कि हाँ कल 675 के लेवल पे की टू वॉच होगा कि कितने लेवल कितने पे ये टिक पाता है। अगर 675 रुपीज़ पे टिक पाता है तो फिर तो वेल एंड गुड, बट अगर नहीं टिक पाता है तो हो सकता है कि आपको फ्रेश सेलिंग देखने को मिले। क्या फ्रेश सेलिंग यहाँ पर आपको और नज़र आती हुई देखने को मिल सकती है। तो क्लोजली वॉच करिएगा कल 675 के लेवल का, बिकॉज आज का ये लो था, 52 वीक लो है। तो अगर ये कल नीचे में टूटता है तो फिर एक फ्रेश सेलिंग और आपको यहाँ पर आती हुई देखने को मिल सकती है। तो इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.